ये कंट्री वाले फ़ायदा उठा सकते हैं। तो इस लिस्ट में इंडिया और पाकिस्तान का नाम, इसी तरह बांग्लादेश, नेपाल, श्रीलंका का नाम होगा या नहीं होगा, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं aslam alam और आप देख रहे हैं Gulf Xpert। दोस्तों, इससे पहले आप लोगों ने Gulf Unified Visa के बारे में ज़रूर सुना होगा। अगर नहीं सुना है तो इस वीडियो को कंप्लीट देखने के बाद में आप लोगों को इसके बारे में मालूमात मिल जाएगी। तो वीडियो के साथ में लास्ट तक बने रहें। चलिए इस वीडियो को हम कंटिन्यू करते हैं। दोस्तों, गल्फ का जो यूनिफाइड वीज़ा है वो एक ऐसा वीज़ा है, अगर इस वीज़ा को आप हासिल कर लेते हैं तो एक ही वीज़ा के ज़रिए गल्फ़ में जितनी भी कंट्री है, चाहे वो कतर हो, सऊदी हो, दुबई हो, बहरीन हो या ये कि कुवैत हो, ओमान हो, तो इन सारी कंट्री में आप एक ही वीज़ा के ज़रिए घूम फिर सकते हैं। आपको हर कंट्री जाने के लिए वीज़ा नहीं लेना पड़ेगा। दोस्तों, ये एक बहुत ही अच्छी खबर है। इस वीज़ा का चार्ज कितना होगा इसके बारे में यहाँ पर नहीं बताया गया है। ये वीज़ा इस साल यानी कि 2024 जो चल रहा है, तो 2024 के लास्ट तक ये वीज़ा इशू कर दिया जाएगा। जब ये वीज़ा इशू हो जाएगा तो उसके बाद ही में मालूम पड़ेगा कि इस वीज़ा का चार्ज कितना आता है। बहरहाल इसके बारे में जो कुछ भी नया अपडेट आएगा तो आप लोगों के साथ में हम शेयर करते रहेंगे। तो चैनल के साथ में जुड़े रहें। अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके ज़रूर रखें, ताकि इसके बारे में हम जैसे ही कोई इन्फॉर्मेशन अपलोड करेंगे तो आप लोगों तक वीडियो पहुंच सके। दोस्तों, यहाँ पर मैं आप लोगों को आगे बताना चाहूँगा, यहाँ पर कहा जा रहा है कि इस वीज़ा से 45 से 50 कंट्री के लोग फ़ायदा उठा सकेंगे। यहाँ पर जो 45 और 50 कंट्री के दरमियान कहा जा रहा है कि ये कंट्री वाले फ़ायदा उठाएंगे, तो यहाँ पर कंट्री का अभी नाम नहीं दिया गया है। आगे चल करके इसके बारे में कोई अपडेट आता है तो आप लोगों के साथ में ज़रूर शेयर करेंगे। आगे आने वाले दिनों में पता चलेगा कि इस वीज़ा से नेपाली, बांग्लादेशी और श्रीलंका के लोग फ़ायदा उठा सकते हैं या नहीं उठा सकते हैं, या ये कि इन कंट्री वालों के लिए ये वीज़ा अवेलेबल नहीं होगा, आगे आने वाले दिनों में पता चलेगा। दोस्तों, इस अपडेट के बारे में जहां से मैंने लिया है वहां पर आर्टिकल में कहा जा रहा था कि इस वीज़ा के ज़रिए लंबे समय तक आप वहां पर रुक सकते हैं गल्फ कंट्री में। अब कितने महीने तक रुक सकते हैं यहां पर यह मेंशन नहीं किया गया है, सिर्फ इतना कहा गया है कि लंबे वक्त तक आप इस वीज़ा से फ़ायदा उठाते हुए गल्फ कंट्री में रुक सकते हैं। दोस्तों, आप लोगों को क्या लगता है कि यहाँ पर 45 से 50 कंट्री का जो यहाँ पर कहा गया है कि ये कंट्री वाले फ़ायदा उठा सकते हैं, तो इस लिस्ट में इंडिया और पाकिस्तान का नाम, इसी तरह बांग्लादेश, नेपाल, श्रीलंका का नाम होगा या नहीं होगा, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। वीडियो अगर आप लोगों को अच्छी लगे तो लाइक करके आगे ज़रूर शेयर करें। वीडियो देखने का बहुत बहुत शुक्रिया।